विद्यार्तियों नमशकार इस वीडियो लेक्षर में हम लोग जिस पेपर को डिसकस करने वाले हैं वो पेपर बरकत उल्ला विशुद्याले भोपाल का पेपर है और यह पेपर बीएस्सी प्रथम वर्ष का है आधार पाठ्ठे करमें साथ कि आप लोग अच्छे से जानते ह प्रथम वर्ष के आधार पाठ्ठे करम का जो सिलेबस है वो सेम है यह अलग अलग नहीं है तो हम लोग बात करते हैं यहां पर पेपर फर्स्ट फांडेशन कोर्स का यह पेपर तीन जून दो हजार तेविस को बरकत उल्ला विशुद्याले के अंतरगत आने वाले पुद्यालेव यानि कोलेज के अंदर हुआ था तो फांडेशन कोर्स का पेपर फर्स्ट और इसके अंदर हम लोग देखने वाले हैं हिंदी लेंग्वेज के पचास प्रश्णों का सॉलिशन और इसी प्रकार से इंग्लिश लेंग्वेज और इंडियन कल्चर के भी पच हैं सात्यों पहला प्रश्ण आपको दिखाए दरहा है मैतलिशन गुप्त का जन्मक कब हुआ तो इसका करेक्ट आंसर हो जाया का सात्यों बी ऑप्शन जो दिया हुआ है तीन अगस्त नाइन तीन अगस्त 1886 को हुआ प्रश्ण करमांग दूसरा जो आपको दिखाए दे र का नाम क्या था तो मेत्जिशन गुप्त के प्रतम कावि संग्रह का नाम हो गया यहाँ पर रंग में भंग या दरखिये का साती ओं रंग में भंग इनका प्रतम कारे Communist अधालि अगस्त यहli है तो इसमें यहाँ पर हो गया यहाँ पर सिदा यहांauction हो गया कि नीला- तीसरे का correct answer नीला, आकाश, B option correct हो जाएगा, प्रश्ण क्रमांग 4, निमली कित में से किसे राष्ट कवी की उपादी दी गई है, तो प्रश्ण क्रमांग 4 का correct answer मेतिश्ण गुप्त, C option correct हो जाएगा, आगे चलते साथ ही प्रश्ण क्रमांग 5, मात्र भूमी का सिहासन है, तो की इस ये पंक्तियां कोन सी पोयम से ली गई है तो चटे का करेक्ट आंसर है मात्र भूमी कवीता से ली गई है चटे का करेक्ट आंसर बी प्रिश्ण करमांग साथ हंस पत्रीका का प्रकाशन किसने आरंब किया था तो प्रिश्ण करमांग साथ का करेक्ट आंसर हो जाएगा B. Option मुंशी प्रेमचन्द ने कब किया था? तो 1930 में बनारस से प्रारंब किया था. प्रिश्ण करमांग अगला जो दिया हुआ है, साथ के बाद आठ, शत्रण्ज के खिलाडी कहानी के माध्यम से क्या दिखाया गया है? तो साथियों प्रिश्ण करमांग आठ का करेक्ट आठ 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 ए बारतिय शाशकों का पतन दिखाया गया है. प्रिश्ण करमांग नो, मीर और मिर्जा किस वर्ग से सम्मंदित थे? तो नोवे का करेक्ट आठ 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 सी, उच्छ कुलीन वर्ग से सम्मंदित थे. प्रिश्ण क्रमांग 10 मीर बिगाडू नाम किस ने रखा तो मिर्जा की बेगम ने रखा तो प्रिश्ण क्रमांग 10 का correct answer C प्रिश्ण क्रमांग 11 मुंशी प्रेम चंद आरब में किस भाशा में लिखते थे तो बारवे का correct answer साथियों यहाँ पर जो दिया हुआ है वो है option C विलासिता के बारे में दिखाता है प्रिश्ण क्रमांग 13 यत्र तत्र सरवत्र किस की रचना है तो यह है शरत जोशी की तो तेरा का correct answer B प्रिश्ण क्रमांग 14 जीप पर सवार इल्लियां पाट के लेखक कोन है तो डेफिनेटली कोन होंगे इससे पहले वाला प्रिश्ण डारेट करनेक्ट हो रहा है तो शरत जोशी चौदा का correct answer A शरत जोशी 15 प्रिश्ण क्रमांग 15 एकादा मित्र केसा होना च चाहिए तो एकादा मित्र आपके जितने भी मित्र उसमसे एकादी मित्र करनसा होना चाहिए साथियों तो बुद्धिमान होना चाहिए 15 correct answer C प्रिश्ण क्रमांग 16 किसान हाथ जोड़कर कापने लगा किसान को किसका भय था प्रिश्ण क्रमांग 16 का correct answer यहां पर हो जाएग साथियों कौन सा ए खेत उजड जाने का भय था आगे चलते प्रिश्ण क्रमांग 17 शरच जोशी का जन्म कब हुआ तो correct answer B 21 मार्च 1931 को हुआ प्रिश्ण क्रमांग 18 रामायन की रचना किस ने की आप लोग अच्छे से जानते हैं कि राम चरित्र मानस की रचना तो मर्शी तुलसी दास ने की या गो स्वामी तुलसी दास ने की और रामायन की रचना मर्शी वालमी की ने की तो अठारव करेक्ट आंसर B वालमी की जी प्रश्ण क्रमांग 19, कर्तिवास रामायन किस बाशा में रची थे, प्रश्ण क्रमांग 19, करेक्ट आंसर D, बैंगौल के अंदर रची थे, प्रश्ण क्रमांग 20, कंब रामायन विश्व साहित्य में उत्तम करती है, तो कंब रामायन किस ने लिखिये के सकते हैं, या उत्तम गरती किसकी है तो वो है श्री वी वी एस अयंगर की यादर केगा साथ हूँ श्री वी वी एस अयंगर 20 वी का correct answer C प्रश्ण करमांग 21 पद्म पुरान का संबंद किस धर्म से है 21 वी का correct answer A जेन धर्म से इसके रचीता को नहीं है इसको किस ने लिखा तो आचारी रवी क्षेन ने लिखा आचारी रवी क्षेन ने इसको लिखा है आगे चलते प्रश्न क्रमांग 21 के बाद में प्रश्न क्रमांग 22 श्री राम पांचाली किस रचना का दूसरा नाम है तो 22 के रेक्ट आंसर रोगा साथियों C क्रतिवस रामायन का दूसरा नाम क्या है तो शिराम पांचाली 22 प्रश्ण का करेक्ट आंसर C 23 आच्चारे रामचंदर शुक्ल किस विदा के लेखक थे तो आप लोग अच्छा जानते हो आच्चारे रामचंदर शुक्ल ने सबसे आदा निबंद लिखे हैं तो 23 का A 24 उस्सा क्या है तो उस्सा एक मनोविकार है एक विचार है एक तथ्य है तो 24 का करेक्ट आंसर D उप्युक्त सभी प्रश्ण करमांग 25 चिंता मनी किसका निबंद संग्रहे प्रश्ण करमांग 25 C आच्चारे रामचंदर शुक्ल का प्रश्ण करमांग 26 उस्सा के भेद किस आदार पर किये गए हैं तो 26 का करेक्ट आंसर सातियों कश्ट या हानी के आदार पर उस्सा के भेद किये गए हैं तो 26 का करेक्ट आंसर A कश्ट हो जाएगा याद रखिएगा 26 का करेक्ट आंसर A कश्ट Q27, प्रश्नकरमांग 27, निमलिकित में से कौन सी रचना आचारे रामचंदर शुकल की नहीं है 27 वे प्रश्नकर करेक्ट आंसर D. गोदान गोदान किस की है तो मुझ्शी प्रेमचन की Q27, रामदारी सी दिनकर का जन्म कब हुआ 28 Q27, हिंदी का प्रश्नकरमांग 28, ऑप्शन B 24 सेप्टमबर 1908, चोविस सेप्टमबर 1908 को हुआ प्रश्नकरमांग 29, कोन सी रचना आचारे सी दिनकर की है 29 वे प्रश्नकर करेक्ट आंसर D. परशुराम की प्रतिग्या प्रश्नकरमांग 30, दिनकर की काविशेली किस रच्ट की प्रधानता रखती है तो दिनकर्ची ने जितने भी काविशेली की प्रश्नकरमांग 31, प्रकरती ने भारत के किस प्रकार खंड किये है तो इसके option A और B दोनों correct है हिमाले के दक्षिन से उत्तर विंदि तक और विंदि से कृष्णा नदी के उत्तर तक फिर कुमारी अंतरदीप तक का भाग तो 31 से correct answer C A और B दोनों प्रश्ण क्रमांग 32 विवित्ता का सबसे बड़ा लक्षन क्या है तो हम लोग जानते हैं पूरे भारत में किस बात के विवित्ता है कल्चरल तो ही सही सबसे ज़्यादा विवित्ता होती है भाषा के विवित्ता तो प्रश्ण क्रमांग 32 वे correct answer A भाषा क्योश्ण नमबर 33 प्रश्ण क्रमांग 33 क्या कह रहा है यह किरा है कि आदी शंकराचारे का जन्म कब हुआ तो इनका जन्म 508 से 509 इसापुरु हुआ यानि कि इसको इसापुरु को कन्वर्ट करें 508 पांसो नो को तो 800 बैया 822 इस्वी में हुआ correct answer B इस्वी question 35 ब्रह्मा सत्य है जगत मिथ्या है यह कथन किसका है यह कि एक सिद्दान किसका है तो आदी शंकराचारी का कथन है यह पे थिसवे का B 36 तो अम्रत का परियावाची नहीं है 36 यहापर हो जाएगा वरी 37 इच्छा का परियावाची क्या है मनोरत अभीला शाह सभी है तो उप्युक सभी हो जाएगा प्रिश्ण करमांग 38 परस पर विपरित अर्थ व्यक्त करने वाले शब्द को क्या कहते हैं विलोम शब्द कहते हैं 38 का ए 39 रीत शब्द का विलोम क्या है बहुत शांदार प्रिश्ण पूरे पेपर में सात्य विपरिश्ण बढ़ा चांदार लगाने तो क्या है चलते हूं उसकी तरब 39 का correct answer क्या होगा तो A होगा रीत का अर्थ होता है सत्य याद रखिएगा रीत का अर्थ होता है सत्य तो यहाँ पर लिखा हुआ है अन्रत अन्रत जो A option दिया हो उसका अर्थ होता है जूट याद रखिएगा सात्यो जूट तो 39 का correct answer A हो जाएगा 39 का सही उत्तर A अन्रत आगे चलते हैं प्रश्ण क्रमांक 40 जो कश्ट सहन कर सके वाक्य के लिए एक शब्द में आप क्या लिख होगे तो 40 वे का correct होता है कश्ट सहिष्णू आता है वर्ण तो 40 वे का correct answer B सहिष्णू हो जाएगा B option correct है 41 दो बार जन्म लेने वाले के लिए एक शब्द आप क्या लिखोगे तो 41 का correct answer A द्विच 42 व्यंजन से स्वर्य व्यंजन के मेल से उत्पन विकार को क्या केते हैं तो 42 का C व्यंजन संदी केते हैं प्रश्ण करमांग 43 यद्द पी का सही संदी विच्छित क्या है तो यदी धन अपी 43 का भी correct answer C प्रश्ण करमांग 44 विपजला में कौन से संदी हैं तो व्यंजन संदी हैं 44 का भी C 45 यश्यो अभीलाश्या में कौन से संदी हैं विसर्ग संदी हैं प्रश्ण करमांग 46 अंतरंग में कौन से संदी हैं तो सात्यों अंतरंग 46 C विसर्ग संदी हैं एक दियावाय वर्ड वत्थू ससो धम जेन धर्म का प्रवर्चन एक लाइन दिख रही है आपको में तोड़ा जूम कर देता हूँ वत्थू सहावो धमो जेन गरंत का प्रवर्चन सार के अनुसार इसकार्थ क्या है तो वस्तू का जो भी सुबाव है वही धर्म है क्योशन नमबर 47 का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा आगे चलते हैं क्योशन नमबर 48 अदेश से क्या तात्पर है तो जीव ब्रह्मा तत्तध एक है 48 का बी हो जाएगा 49 कॉंसेप्ट आप माइंड पुस्तक किसकी है तो यह बी ऑप्शन लिजबड लेली की पुस्तक है पृष्ण करमांग 50 उदारी करण की क्या लाब है तो जीटीपी तता विकासदर में वरद्धी विदेशी निवेश में वरद्धी और गुनवत्ता में सुदार उप्युक्त सभी साथियों मैं आपको यहाँ पे छोटी से इंफरमेशन दे दूँ कि आपको फाउंडेशन कोर्स अर्थात हिंदी और इंगलिश दोनों मिलाकर पास होने के लिए सो में से यहनि हंड्रेड में से आपको थर्टी फाइब माक्स का रिक्वार्मेंट होगा पे तिस नंबर लाने पर ही आप पास माने जाओगे पर यह पे तिस से कम नंबर लेकर आते हैं तो आपको सप्लिमेंटरी आ जाएगी प्रश्ण करमांग एक इंग्लिश लेंग्वेज और इंडियन कल्चर पार्ट बी तीन तारीक को जो पेपर हुआ उसका सॉलिशन देख रहे हम लोग साथ यहों चैनल पर दिया आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताए कि वीडियो आप लोगों को कैसा लगा क्योंकि बड़ी मेंट से हम लोग आंसर को सर्च करते हैं ढूंडते हैं उसके बाद में फिर वीडियो को रेकॉर्ड करते हैं और आप लोगों तक लेकर आते हैं तो हमारी मेंट का तोड़ा सा फल मिलना चाहिए तो आप सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के इसको शेर कीजिए प्रिश्ण करमांग एक बड़ा सरल सा प्रिश्ण है वाट इस फूल नेम अब दे अम गांधी तो मोहन दास करम चंद गांधी पहले का भी आंसर करेक्ट हो प्रिश्ण करमांग दू प्रिश्ण करमांग दो दिया हो तो साथियों विचार करिए इस प्रश्ण पे बड़ा मस्त प्रश्ण लगा बड़ा अच्छा प्रश्ण है आपको मैं तोड़ा सा हिंट देने जा रहा हूँ चलते आगे चार जून 1944 की बात थे चार जून 1944 एक रेडियो प्रसारण हो रहा था सिंगापूर से और उस रेडियो प्रसारण को जो संबोधन कर रहे थे उनका नाम था श्री नेताजी सुबाश्चंद बोस और श्री नेताजी सुबाश्चंद बोस ने महात्मा गांधी को पहली बार राष्ट पि के नाम से संबोधन किया था तारीक बता देता हूं मैं 4 जून 1946 को एक रेडियो प्रोग्राम की दोरान ये बात कही गई थी याद रखिएगा अच्छा प्रशने है प्रश्ण करमांग 3 बहुत बड़िया प्रशने ये भी प्रश्ण करमांग 3 का करेक्ट आंसर साथ यो 1937 कौन साथ यो 1937 तिसरे का बी प्रश्ण करमांग 4 इन विच मैग्जीन इन विच मैग्जीन एजूकेशन करिकुलम वास पब्लीजट कब पबलीश हुई थी साथ यो 1937 में दे हरीजन नाम की एक पेपर निकला था न्यूस पेपर उसके अंदर एजूकेशन के बारे में पबलीश हुई थी एजूकेशन मैगजीन बोल सकते हूँ उसको एजूकेशनल पेपर था पहला वो के नाम था दे हरीजन 1937 में पबलीश हुआ था प्रश्ण करमांग 4 का करेक्ट आंसर बी होगा आगे चलते साथ यो प्रश्ण करमांग 5 की तरब तोड़ा सा जूम कर रखा है मैंने क्योंकि जो क्योशन हमारे पास तक जो विद्यारतियों ने पहुचा है उसकी तोड़ी इमेज कलियर नहीं हाई है इसलिए इस तरीके से तोड़ा सा बलर आ रहा है प्रश्ण करमांग 5 गितांजली जो पुस्तक है उसको किस भाशा में लिखा गए है तो सात्यों आप अच्छे से जानते हो कि भारत में रविन्नात तेगोर जो है वो बंगल के रहने वाले थे तो डैफिनेटली कोन सी भाशा में लिखियोगी बंगली में लिखियोगी तो सात्यों करेक्ट आंसर भी बंगली हो जाएगा प्रश्ण करमांग 8 Who is the first non-European to receive Nobel Prize? अब चसे जानते हो? पेले भारती कोंते है तो रविना टेकोर जिसको Nobel Prize मिला था. आगे चलते है प्रिश्णक्रमांग 10. Who is the address in the poem where the mind is doubt fear? किसको address की गई है? God को, Bhagवान को, Ishwar को, Khuda को. प्रिश्णक्रमांग 10. Gitanjali in English is known as? बहुत बड़या प्रिश्णक्रमांग 10 वा. Gitanjali पुस्तक का English में नाम क्या है? प्रिश्णक्रमांग 10 का correct answer B, offerings song. पुरा नाम है इसका, offerings song. तो यहाँ पे काली offerings दिया हुआ है, तो 10 वा correct answer B हो जाएगा. प्रिश्णक्रमांग 11. Who has written the introduction of the poem Gitanjali? Who has written the introduction of the poem Gitanjali? Gitanjali poem का introduction किस ने लिखा था? तो लिखा था, William Butler East ने. William Butler East ने लिखा था. Correct answer C हो जाएगा. प्रिश्णक्रमांग 12. The X is the, क्या है? The X story है, 12 का D हो जाएगा. सात्यों में बता दूँ कि हमने कोशिश करिये कि सभी प्रिश्णों के answer आप तक व्यवस्तीत और सही सही पोचा है. पर कभी-कभी यह होता है, कि जब 100 questions के answer हम सर्च करते हैं, हमारी team से हम बनवाते हैं, उसको record करवाते हैं, तो कभी-कभी क्या होता है, कि recording के दोरान या जब question का answer सर्च किया जाता है, उस दोरान कभी-कभी mistake हो सकती हैं, तो हम यह कह सकते हैं कि 99% answer यहां पर correct है, एक या 2% mistake होने की probability है, संभा होना हैं. प्रश्ण क्रमांग 13 का answer देखते हैं, whose forest told the valence would live in a big house, किसके केने पर वो घर छोड़के गया था, तो astrologer के कारण वो घर छोड़कर गया था, प्रश्ण क्रमांग चहुदा, in valence opinions being mentioned existed only in, तो banglows, प्रश्ण क्रमांग चहुदा, correct answer D हो जाएगा, प्रश्ण क्रमांग 15, the most work of R.K. नारायन, R.K. नारायन को सबसे ज़्यादा किस पुस्तक के लिए जाना जाता है, पर एक उनकी है, Swami and His Friend, वो नाम नहीं दिया है यहांपे, malgul days आपने दीके भी धारवाई देखी हो, तो वो भी उनकी एक बहुत बढ़या पुस्तक है, और यहां पर एक दिया हो the guide, सत्रा की तरफ, हूं सिजाइज द्रॉपती बाई her hair and dragged into the court, तो आप लोग जानते हो कि महा भारत में आपने देखी होगी, सुनी होगी, पढ़ी होगी, तो उसमें जो द्रॉपती के वो, जो हेरे बाले उनको घिच कर कोन लाता है, तो दुश्याशन, प्रिश्नक्रमांग 18, वीच टेक्स वाज इंट्रोडिउस वाज सीराज गुपलाचारी, तो सेल्स टेक्स 18 का सी, प्रिश्नक्रमांग 19, वीच पार्टी वाज पाउंटर बाई सीराज गुपलाचारी, राज गुपलाचारी ने कौन सी पार्टी बनाई थी, पहले चारीगी तो भिस्यों करेक्ट आंसर ए पच्चेस दिसंबर उन्नी सो बहुत तरको उनकी डेथ हुई थी अब साथ में आप एक पैसेज दिया हूँ रेट पैसेज गीवन विलो एंड आंसर दे क्योशन 21st to 30 21 से 30 तक क्या आपको आंसर बताना है तोड़ा एक बार में क स्थाइट आप इसको पढ़ लीजेगा तोड़ा सा में सिदा आंसर की तरप यहां से चलूँगा तो यह अंसर पैसेज जो दिया हूआ है इसको एक बार आप रिड कर लीजेगा वीडियो को रोग कर और मैं सिदा अब आंसर की तरप चार रहा हूं दा इंजुरी साइट सा अब आपने वीडियो रोक कर इसको पढ़ लेना है, उसके बाद में सिधा आंसर की तरब चलता हूँ, प्रिश्नकरमाग 21, इसमें कार एक्सिडेंट की बात हुई है, प्रिश्नकरमाग 21 की बात करें तो, और गन शोट की बात तुए और फॉल्स की बात तुए, तो 21 करेक्ट रांसर आती हूँ, डी हो जाएगा, प्रिश्नकरमाग 22, वीच एनिमल्स है, डॉक्टर निंक्स जिंक्स यूस्ट टेस्ट हर जेल, तो रेट्स चुहें के उपर उन्होंने परिक्शन किया था, या करेंगे, ऐसा कुछ उसके अंदर उल्लेखीत, 22 करेक्ट रांसर, C हो जाएगा, प्रिश्नकरमाग 23 की तरब आ जाता हम लोग, क्वेश्ट नमर 23, 23 जो इसक्रिंट पर आपको दिखाए ज़रा, विल्कुर उसके अंदर जो नाम है, डॉक्टर का नाम आ जाएका, डॉक्टर निंग, 23 का A, प्रिश्नकरमाग 24, उनकी यूनिश्टि के बारे में पुछा गया है, तो आप उसकी यूनिश्टि पढ़ोगे डंग से, तो आपको मिलता है, क्लेमंसन यूनिश्टि, क्लेमंसन यूनिश्टि, चोभिसवे का C, पच्चिसवा, पच्चिसवे का करेक्टन आंसर सात्यों यहाँ पर हो जाएगा, A option, जेल, प्रिश्नकरमाग 26, 26 वे का B हो जाएगा, यहाँ पर सात्यों A, 27 की तरफ, 27 की तरफ देखेंगे, तो यहाँ पर आ जाएगा, Brain Injury are the hand to repair, sorry, hard to repair, 27 का B हो जाएगा, 28 की तरफ चलते, अप्टर अप्लाइंग जेल इंजूरिस, तो 28 के बारे में बात करें, तो A इसका correct आंसर हो जाएगा, 29, 29 का correct आंसर हो जाएगा, सात्यों C, humans, पहले उन्होंने चुहे के उपर परेशन किया, उसके बादो मनुश्यों के उपर उसका परेशन करना चाहते थे, प्रश्नक्रमांग 30 का correct आंसर हो जाएगा, A, limited blood supply, तो यह तो अंसिम पैसेस के आंसर थे, अब चलते हैं प्रश्नक्रमांग 31 कोश्यों, अंसिम पैसेस के यह दस प्रश्नों में से एक हाधी आंसर गलत हो सकता है, मैं sure नहीं हूँ, ध्यान रखिएगा, पर हमने कोशिश करिए कि आंसर सभी आप तो correct पहुचे, प्रश्नक्रमांग 31st, अब चलते हैं 32 प्रश्नक्रमांग 33, नाइधर हर नौर हीस सर्वेंट्स 33 का बी हैव लफ्त, 34, रमेश गोस तो स्कुल्टरी 34 का बी 35, शी वाज वर्ग्ड विन आइज रहुचे आप तो अप्रश्नक्रमांग 36, 36, करेक्टर अंसर होज़ागा beside, बी आप्शन करेक्ट होगा, चलते हैं क्योश्चन नमर 37 की तरब, 37, क्या क्योश्चन केह रहा है, वन हूँ है, जो महिलाओं से न अफरत करें, उस कोलते हैं, मिसोजिनिस्ट, 37 का C करेक्टर अंसर, मिसोजिनिस्ट, 38, इंग्लिश इस स्पोकन अल अवर द वर्ड, 38 का D आंसर होगा, 39, अप्टर लंच, लेट गो आउट फोर अ कॉफी, तो साथियों, इसका आंसर आप विसे प्रडाओ, प्रोजिशन होना चाहिए, पर अप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर कमेंट करके जरूर बताईएगा, क्वेशन नमबर 40, इसको भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताईएगा, जैसे conjunctionist का answer होना चाहिए पर एक बार आप confirm करके बताईएगा इसको 41 Noun is the name of person, place and things 41 का correct answer D हो जाएगा आगे चलते है 42 Which of the following word does not have full as a suffix 42 का correct answer सात्यों यहाँ पर हो जाएगा C hence full नहीं होता है 43 Choose the word with incorrect suffixable तो victorialable 43 का D हो जाएगा 44 44 की तरफ चलते हैं लोग इसका correct answer हो जाएगा यह पर decarbonate 44 का B 45 45 का हो जाएगा Imaginary perfect sets of place उसको होते utopia 45 का A आदर्श लोग होता है utopia का मतलब होता है आदर्श लोग 45 का A option correct 46 यहाँ पर हो जाएगा government by the wealth he is तो plutocracy 46 का है मनद धनाटे लोगों के लिए जो सरकार चलते उसके लिए वड़ा था plutocracy 46 का A answer correct हो जाएगा 47 47 का correct answers आती हो आपर C 48 48 का correct answers आती हो आपर A Y E W आगे चलते हैं 49 क्योंशन आप rate out करिएगा 49 का correct answer हो जाएगा C टायर और टायर और प्रश्ण करवांग 25 वा आखरी प्रश्ण है 1 who does not have mother and father जिसके माता पिता दो नहीं होते उसके वड़ाता हैं यहाँ पर orphan orphan 50 वे का answer A तो साथ हो यह था 3 जून 2013 को बरकत उल्ला विश्विद्याले के अंतरगत आने वाले कोलेजों में हुए पेपर का solution foundation फर्स्ट हिंदी के 50 और इंग्लीज के 50 प्रश्णों का solution इस वीडियो लेक्चर में हमने देखा आई होप यह वीडियो लेक्चर आप लोग अच्छा लगा होगा ने वीडियो के साथ फिर आपसे मुलाकात होगी